Hi friends, welcome to my channel. मैं हूं सना और आज मैं आपके साथ vegetable masala pulao की रेसिपी शेयर कर रही हूं। ये pulao बनाना बेहद आसान है और खाने में बहुत टेस्टी होता है, बहुत ही चटपटा सा ये pulao बनता है। जब भी कुछ चटपटा सा खाने का दिल करता है तब आप इसे बना सकते हैं। बहुत सारी वेजिटेबल्स के साथ बहुत ही हेल्दी pulao की रेसिपी है। चलिए बनाना शुरू करते हैं। कैसे बनाया जाता है देख लेते हैं। Vegetable masala pulao बनाने के लिए सबसे पहले हम एक सर्विंग स्पून ऑयल गरम कर लेंगे और इसको अच्छी तरीके से गर्म करेंगे। आप कोई भी कुकिंग ऑयल ले सकते हैं। यहाँ पे कुछ गरम मसाले लिए हैं मैंने, एक चम्मच जीरा लिया है, दो हरी इलायची, चार लिए हैं लौंग, एक छोटा टुकड़ा जावित्री का और एक मैंने लिया दालचीनी का टुकड़ा, एक तेज़पात का पत्ता। सारे साबुत गरम मसालों को थोड़ा सा चटकने देंगे और उसके बाद एक प्याज लेंगे मीडियम साइज़ का, उसको स्लाइस में काट करके ऐड कर लेंगे। गरम मसाले डालने से हमारा pulao बहुत ही खुशबूदार बनेगा। प्याज को थोड़ा सा ब्राउन होने देंगे और इसके बाद इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। तो यहाँ पे देखिए प्याज हमारा ब्राउन हो गया है। मैंने यहाँ पे थोड़ा सा अदरक, थोड़ी सी लहसुन लेके कूट करके डाला है मैंने। आप चाहें तो ग्रेट करके डाल लेंगे या फिर पेस्ट बना के डाल लें। इसको एक से दो मिनट चलाते हुए भुनेंगे जिससे कि इसका कच्चापन निकल जाए। ये मैंने कुछ वेजिटेबल्स काट के रखी हैं जिसमें गोभी है, एक मीडियम साइज़ का आलू छोटे छोटे स्लाइस में काट करके और थोड़ा सा गोभी के फ्लोरेट लेकर वो डाल लिए हैं। एक गाजर काट लिया है छोटे छोटे पीसेस में और दो हरी मिर्च ले ली है बीच में से काट करके। बस ये सब्जियां मैंने डाल दी हैं। इसमें टमाटर ऐड कर देंगे। एक बड़े साइज़ का टमाटर लिया है मैंने, उसको छोटा छोटा काट करके ऐड कर लिया है। सारी सब्जियों को एक बार अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और एक से दो मिनट के लिए इन्हें पकने देंगे। साथ में हम थोड़े से मटर भी ऐड करेंगे इसमें। आधा कप मैंने फ्रेश मटर लिए हैं, ये ऐड कर लेंगे। तो अब सारी सब्जियों को हम दो तीन मिनट के लिए चलाते हुए मीडियम हाई फ्लेम पे पकाएंगे। सब्जियों को दो मिनट के लिए मीडियम हाई फ्लेम पे मैंने सौटे कर लिया है, पका लिया है। अब इसमें नमक डालेंगे टेस्ट के हिसाब से, मिर्ची पाउडर डालेंगे एक छोटी चम्मच। एक छोटी चम्मच मैंने नमक डाला है, आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालें, टेस्ट कर लें बाद में, अगर आपको कम लगता है तो कम ज़्यादा कर सकते हैं। हल्दी पाउडर इसमें डालेंगे आधा छोटी चम्मच, धनिया पाउडर एक छोटी चम्मच और गरम मसाला पाउडर आधा छोटी चम्मच। ये हम डाल लेंगे इसमें और अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे इसको। मसालों के साथ सब्जियों को मिक्स करके एक मिनट के लिए आप पका लीजिए, जिससे मसाले आपको अच्छी तरीके से कुक हो जाएंगे। यहाँ पे देखिए मसाले भी अच्छे से कुक हो गए हैं। अब इसमें राइस ऐड करेंगे। ये मैंने बासमती राइस लिए हैं जो रेगुलर हम घर में यूज़ करते हैं। इन राइस को मैंने आधे घंटे के लिए भिगो के रख दिया था। अब इसको पानी से निकाल करके हम ऐड कर लेंगे और अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे एक बार। मिक्स करने के बाद हम इसमें पानी ऐड करेंगे। तो इसे मैं प्रेशर कुकर में बना रही हूँ, लेकिन जैसे आप पतीले में खुले बर्तन में बनाते हैं वैसे ही मैं बना रही हूँ। इसकी लिड लगाकर मैं विसिल नहीं लगाऊंगी इसमें। तो इसमें पानी हम डबल रखेंगे। जितने राइस लिए हैं, यानी कि एक कप राइस लिए हैं तो दो कप पानी हम इसमें रखेंगे। तो यहाँ पर मैंने पानी इसमें डबल पानी ऐड कर दिया है राइस का।
मैंने यहाँ पे एक गिलास राइस लिए थे तो मैंने दो गिलास पानी ऐड कर दिया है। नमक टेस्ट करके यहाँ पे नमक आप ऐड कर लें। नमक आधा चम्मच और ऐड कर दिया है मैंने। अब हम इसे ढक कर के मीडियम हाई फ्लेम पे पाँच मिनट के लिए पकाएँगे और पाँच मिनट के बाद आप देखेंगे इसका पानी जो है सूख जाएगा और तकरीबन बीस परसेंट पानी इसमें रह जाएगा, यानी कि एटी परसेंट तक पानी को आपको ड्राई कर लेना है और उसके बाद फिर फ्लेम को लो करना है। लो फ्लेम पे आप इसको दस मिनट पकाएँगे और दस मिनट पकाने के बाद फ्लेम को ऑफ करके फिर दस मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे, जिससे ये अपनी ही हीट में थोड़ा सा दम हो जाएगा और उसके बाद आपके चावल एकदम खिले खिले आपको नज़र आएंगे। दस मिनट मैंने इसे लो फ्लेम पे पकाया और उसके बाद गैस बंद करने के बाद मैंने इसको दस मिनट और स्टीम में रहने दिया। अब इसमें एक छोटी चम्मच हम देसी घी डाल देंगे ऊपर से, जिससे इसका टेस्ट और बढ़ जाएगा। और ये देखिए हमारा Vegetable Masala Pulao एकदम खिला खिला बना हुआ है, बहुत ही टेस्टी बनता है ये। आप इसे हरे धनिया की चटनी के साथ, दही के रायते के साथ जैसे मर्जी सर्व कीजिए, या फिर आप ऐसे ही इसको खा सकते हैं। ये वैसे ही काफ़ी चटपटा सा बनता है। तो अब इसको गर्मा गर्म हम सर्व कर लेंगे। आप एक बार इस तरीके से ये Vegetable Masala Pulao की रेसिपी ज़रूर ट्राई करें। I am sure आपको पसंद आएगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। चैनल पे पहली बार आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। And thanks for watching this video.